बच्चों, हिंदी कालांश में आपका स्वागत है। आज हम बाल रामकथा इस पूरक पाठ्य पुस्तिका से पाठ का अध्ययन करेंगे। बच्चों, हमने पाठ चौथा, राम का वनगमन, इस पाठ में देखा था कि राम, सीता और लक्ष्मण वनगमन के लिए जा रहे थे। तभी सभी अयोध्यावासी के आंखों में आंसू थे। वे यह दृश्य देखकर बहुत ही विचलित हो उठे थे और यही कारण था कि महाराज दशरथ अपने प्रिय पुत्र राम का वियोग सह नहीं सके और वनगमन के छठे दिन ही महाराज दशरथ ने अपने प्राण त्याग दिए, मतलब उनकी मृत्यु हुई। तो चलिए इस कालांश में हम पाठ पांचवा Chitrakut Main Bharat इस पाठ में आगे की जानकारी लेते हैं। भरत केकय राज्य में थे, अपनी ननिहाल में। अयोध्या की घटनाओं से सर्वथा अनभिज्ञ, लेकिन वे चिंतित थे। उन्होंने एक सपना देखा था, पर उसका अर्थ पूरी तरह समझ नहीं पा रहे थे। संगी साथियों के साथ बातचीत में उन्होंने कहा, मैं नहीं जानता कि उसका अर्थ क्या है, पर सपने से मुझे डर लगने लगा है। अयोध्या में जो घटना घट रही थी उनके बारे में भरत को कुछ भी पता नहीं था। वह केकय राज्य में अपनी नाना जी के पास थे। जो भी घटनाएं थे अनभिज्ञ, यानी कि उस घटना के बारे में उनको कुछ भी जानकारी नहीं थी, लेकिन फिर भी वो चिंतित थे। उन्होंने जो एक सपना देखा था उस सपने का अर्थ वो समझ नहीं पा रहे थे। वह संगी साथियों यानी अपने मित्रों के साथ बातचीत में उन्होंने कहा कि ये सपना जो है उसका मुझे कुछ भी अर्थ क्या है, मुझे कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है, लेकिन यह सपने से मुझे डर लगने लगा है। मैंने देखा कि समुद्र सूख गया, चंद्रमा धरती पर गिर पड़े, वृक्ष सूख गए, एक राक्षसी पिता को खींचकर ले जा रही है। वे रथ पर बैठे हैं और रथ जो है वह गधे खींच रहे हैं। भरत ने जो सपना देखा था वो इस प्रकार था कि समुद्र जो है वो सूख गया था और चंद्रमा है वह जमीन पर गिरे थे, वृक्ष जो पेड़ है वो पूरी तरह से सूख गए थे और एक राक्षसी है जो कि उनके पिता को खींचकर लेकर जा रही है और वे रथ पर बैठे हैं, लेकिन जो रथ है वह घोड़े नहीं तो गधे खींच रहे हैं। इस तरह का बुरा सपना भरत ने देखा था। जिस समय भरत मित्रों को अपना सपना सुना रहे थे, ठीक उसी समय अयोध्या से घुड़सवार दूत वहां पहुंचे।
घुड़सवारों ने छोटा रास्ता चुना था। जो भी अयोध्या में घटना जो घट रही थी, अब उनको श्री राम सीता, लक्ष्मण जो कि वनगमन में जा चुके थे और दशरथ की मृत्यु भी हो चुकी थी। तो सिंहासन पर जो कैकेयी चाहती थी कि उनके पुत्र भरत को मिले, इसलिए भरत को लाने के लिए वहाँ से जो घुड़सवार थे वो आए थे और उन्होंने जल्दी आने के लिए छोटा रास्ता चुना था ताकि वह केकय राज्य में जल्दी पहुँच सके। फिर उन्होंने भरत को संदेशा दिया। वे तत्काल अयोध्या जाने के लिए तैयार हो गए। लेकिन जो भी अयोध्या में घटना घटी थी, जैसे महाराज दशरथ की मृत्यु या राम का वनगमन, इनके बारे में घुड़सवारों को यानी कि दूतों को बताया था कि इस घटना के बारे में भरत को कुछ भी बताया ना जाए। ननिहाल में भरत का मन नहीं लग रहा था, उचट गया था। वे अयोध्या पहुँचने के लिए उतावले थे। जो दूत संदेश लेकर आए थे, तत्काल ही अयोध्या जाने के लिए वे तैयार हो गए, क्योंकि उनको ननिहाल यानी अपने नाना जी के यहाँ उनका मन नहीं लग रहा था, उचट गया था और वे अयोध्या पहुँचने के लिए उतावले यानी कि बेचैन थी। केकय राज ने भरत को विदा किया सौ रथों और सेना के साथ। जब वो अयोध्या के लिए निकले, तब उनके नाना जी केकय राज ने उन्हें सौ रथों और सेना के साथ विदा किया। उन्हें घुड़सवारों से अधिक समय लगा, लंबा रास्ता पकड़ना पड़ा। जब वो निकले तो रथों के द्वारा यानी कि रथों के रथों में बैठकर वो अयोध्या के लिए निकले थे, तो उनको ज़्यादा समय लगा। रास्ता जो था वो लंबा था। सेना और रथ खेतों से होकर नहीं जा सकती थी। जो कि सेना और जो रथ केकय राज ने उनको दिए थे वह खेतों से होकर नहीं जा सकते थे, इसलिए उनको अयोध्या पहुँचने के लिए आठ दिन लगे। मतलब वे आठ दिन बाद अयोध्या पहुँचे। नदी पर्वत लांघते, थके हुए और चिंतित। भरत ने अयोध्या नगरी को दूर से देखा। नगर उन्हें सामान्य नहीं लगा, बदला बदला सा लगा। अनिष्ट की आशंका उनके मन में और गहरी हो गई। जैसे ही वो अयोध्या नगरी को दूर से देखने लगे, तब उनको जो नगर है वो सामान्य नहीं लग रहा था। ऐसा लग रहा था कि कुछ नगर में बदला बदला सा वातावरण है और अनिष्ट, अनिष्ट यानी कि अमंगल, अनिष्ट का अर्थ है अमंगल, उनको लगा और आशंका मतलब संदेह, उनके मन में अमंगल अशुभ संदेह यानी कि शक उनके मन में आ रहा था।
यह मेरी अयोध्या नहीं है। उनको लगा कि ये जो बदली बदली अयोध्या है, यह मेरी नहीं है। क्या हो गया है इसे? उन्होंने पूछा। सड़कें सुनी है, बाग बगीचे उदास है, सब लोग कहाँ गए? वह तुमुलनाद कहाँ है? पक्षी भी कलरव नहीं कर रहे हैं। इतनी चुप्पी क्यों? किसी ने भरत के प्रश्नों का उत्तर नहीं दिया। वह पूछ रहे थे कि यह अयोध्या मेरी नहीं है, यह जो अयोध्या नगरी है, जो बदली बदली, वो मेरी नहीं है। क्या हुआ है इसे? रास्ते जो है वह सुने हैं, बाग बगीचे उदास है, और जो पक्षियों की जो कलरव है, किलकिल जो आवाज़ है, वो नहीं है। और इतनी चुप्पी क्यों है? इतनी शांति क्यों है इस अयोध्या नगरी में? लेकिन उनके इन सवालों का जवाब किसी ने नहीं दिया। नगर पहुँचते ही भरत सीधे राजभवन गए, महाराज दशरथ के प्रासाद की ओर। प्रासाद यानी कि महल। जैसे ही वो नगर पहुँचे, भरत राजभवन अपने महाराज दशरथ की महल की ओर गए। महाराज वहाँ नहीं थे। फिर वे कैकेयी के महल की ओर बढ़े। जब उन्होंने महाराज के महल में प्रवेश किया, तब वहाँ पर महाराज नहीं थे, इसलिए उन्होंने भरत कैकेयी के महल की ओर बढ़े। माँ ने आगे बढ़कर पुत्र को गले लगा लिया। भरत को देखा तो फिर कैकेयी ने अपने पुत्र को गले लगा लिया, परंतु भरत की आँखें पिता को ढूंढ रही थी। गले, माँ से गले लगते भी भरत जो है अपनी आ, उनकी जो नजरें हैं वो अपने पिता को ढूंढ रही थी। उन्होंने माँ से पूछा, पुत्र तुम्हारे पिता, आ, उन्होंने माँ से अपने पिता के बारे में पूछा। फिर कैकेयी ने कहा, पुत्र तुम्हारे पिता चले गए हैं, वहाँ जहाँ एक दिन हम सबको जाना है, उनका निधन हो गया। जैसे ही वो कैकेयी के महल में आ, आ, आए थे और वह भरत अपने वहाँ पर भी अपने पिता की ढूंढ रहे थे, तभी कैकेयी ने उन भरत को कहा कि तुम्हारे पिता चले गए, वहाँ चले गए जहाँ हम सबको एक दिन जाना ही होता है, उनका निधन हो गया है। निधन यानी कि मृत्यु हो गई है। भरत यह सुनते ही शोक में डूब गए, पछाड़ खाकर गिर पड़े, विलाप करने लगे। माँ कैकेयी ने उन्हें उठाया, ढाढ़स बंधाया, कहा, उठो पुत्र, यशस्वी कुमार शोक नहीं करते, तुम्हारा इस प्रकार दुखी होना उचित नहीं है, राजगुणों के विरुद्ध है, अपने को संभालो। जैसे ही अपने पिता की मृत्यु की खबर सुनी तो वह पछाड़ खाकर गिर पड़े, शोक में नीचे गिर पड़े, विलाप करने लगे।
और फिर उन्होंने माँ, उनकी माँ ने यानी कैकेयी ने उन्हें उठाया और ढाढ़स बंधाया ढाढ़स बंधाया यानी कि सांत्वना या दिलासा दिलाया और कहा, पुत्र यशस्वी कुमार, जो राजकुमार है वो शोक नहीं करते, दुख नहीं करते हैं और इसी प्रकार तुम्हारा दुखी होना सही नहीं है, उचित नहीं है, क्योंकि यह राजगुणों के विरुद्ध है, इसलिए तुम खुद को संभालो। क्या से क्या हो गया? भरत यह मानकर चल रहे थे कि पिता और कि, कि पिता राज्याभिषेक की तैयारियों में व्यस्त होंगे। सब कुछ उल्टा हो गया। उन्होंने मेरे लिए कोई संदेशा दिया? भरत ने माँ से पूछा। नहीं, अंतिम समय में उनके मुँह से केवल तीन शब्द निकले, हे राम, हे सीते, हे लक्ष्मण, तुम्हारे लिए कुछ नहीं कहा। भरत सोच रहे थे कि क्या से क्या हुआ। भरत सोच रहे थे कि पिताजी जो है वो उनकी राम के राज्याभिषेक की तैयारी में व्यस्त होंगे। सब कुछ उल्टा हो गया। यह आते देखते तो सब कुछ उल्टा हो गया था। फिर उन्होंने अपनी माँ से पूछा कि मेरे लिए कुछ संदेशा दिया क्या पिताजी ने? तो फिर उनकी माँ जो कैकेयी ने कहा, नहीं, अंतिम समय तक उनके मुँह से एक ही, मतलब जब अंतिम समय यानी जब उनका अंतिम समय था तभी उन्होंने एक सिर्फ मुँह से उनके तीन शब्द निकले थे, हे राम, सीते और लक्ष्मण के बारे में, तुम्हारे बारे में उन्होंने कुछ भी नहीं कहा। भरत व्याकुल थे, विकलता बढ़ती ही जा रही थी, बेचैन थे। वह तुरंत राम के पास जाना चाहते थे। यह सब होने के बाद, यह सुनने के बाद वह राम के पास जाना चाहते थे। महाराज ने उन्हें वनवास दे दिया है चौदह वर्ष के लिए। सीता और लक्ष्मण भी राम के साथ गए हैं, कैकेयी ने भरत का मन पढ़ते हुए कहा। कैकेयी को पता था कि अभी वो राम के बारे में जरूर पूछेंगे, इसलिए वो बता रही थी कि महाराज ने उन्हें वनवास दिया है और वह भी चौदह वर्ष के लिए वनवास दिया है और उनके राम के साथ सीता और लक्ष्मण भी साथ गए हैं। कैकेयी ने भरत को जानकारी दी। वह जानती थी कि भरत यहाँ आते ही वो सीधे राम के पास जरूर जाना चाहेंगे, परंतु वनवास क्यों? भ्राता राम से कोई अपराध हुआ? सुनने के बाद भरत ने उनसे पूछा, वनवास क्यों? लेकिन भ्राता यानी कि भाई राम से कुछ अपराध हुआ है, कोई गलती हुई है क्या? तो बच्चों, इस सवाल का जवाब कैकेयी अपने पुत्र भरत को क्या देती है, इसके बारे में हम अगले कालांश में जानकारी लेंगे। मुझे आशा है इस कालांश में जो मैंने आपको सिखाया वह आपको अच्छे से समझ में आया होगा। धन्यवाद।